कल मैंने आपको पाठ आठ, गोपू की होशियारी, इस पाठ के कल मैंने आपको कठिन शब्द, शब्दार्थ व बहुविकल्पी प्रश्न करवाए थे। आज मैं आपको इस पाठ के मौखिक प्रश्न व लिखित प्रश्न करवाऊँगा। सबसे पहले बेटा मैं आपको इस पाठ के मौखिक प्रश्न करवा रहा हूँ। देखें अच्छे से। पाठ का नाम है गोपू की होशियारी। मौखिक प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है बेटा, गोपू कौन सी कक्षा में पढ़ता था? पहला प्रश्न है, गोपू कौन सी कक्षा में पढ़ता था? इसका उत्तर देखो बेटा, गोपू चौथी कक्षा में पढ़ता था। गोपू चौथी कक्षा में पढ़ता था। अगला प्रश्न है, गोपू ने कौन से फल खाए? गोपू ने कौन से फल खाए? इसका उत्तर देखो बेटा, गोपू ने अमरूद खाए। गोपू ने अमरूद खाए। नेक्स्ट प्रश्न है, गोपू को किसने पकड़ लिया? प्रश्न नंबर तीन है, गोपू को किसने पकड़ लिया? इसका उत्तर देखिए बेटा, गोपू को बड़ी बड़ी मूछों वाले हट्टे कट्टे व्यक्ति ने पकड़ लिया। गोपू को बड़ी बड़ी मूछों वाले हट्टे कट्टे व्यक्ति ने पकड़ लिया। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार, मूछ वाले व्यक्ति का क्या अंत हुआ? मूछ वाले व्यक्ति का क्या अंत हुआ? इसका उत्तर देखें, मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर जेल में डाल दिया गया। मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर जेल में डाल दिया गया। अगला प्रश्न है बेटा, अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से क्या कहा? अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से क्या कहा? उत्तर देखें, अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से कहा कि, सर, मेरी आपसे प्रार्थना है कि उस कोने पर टूटी हुई बाउंड्री की मुरम्मत अवश्य करा दीजिएगा, अन्यथा फिर कोई बच्चा स्कूल से भागने की गलती कर बैठेगा। अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से कहा कि, सर, मेरी आपसे प्रार्थना है कि उस कोने पर टूटी हुई बाउंड्री की मुरम्मत अवश्य करा दीजिएगा, अन्यथा फिर कोई बच्चा स्कूल से भागने की गलती कर बैठेगा। ये हमारे पाँच प्रश्न थे मौखिक।
है।
एक बार फिर से देखे बेटा, फिर से दोहराई करवा रहा हूँ। देखें, पहला प्रश्न था, गोपू कौन सी कक्षा में पढ़ता था? इसका उत्तर है, गोपू चौथी कक्षा में पढ़ता था। अगला प्रश्न है नेक्स्ट, प्रश्न नंबर दो, गोपू ने कौन से फल खाए? गोपू ने अमरूद खाए, मीठे मीठे अमरूद थे ना, वो खाए। प्रश्न नंबर तीन, गोपू को किसने पकड़ लिया? गोपू को बड़ी बड़ी मूछों वाले हट्टे कट्टे व्यक्ति ने पकड़ लिया। प्रश्न नंबर चार है, मूछ वाले व्यक्ति का क्या अंत हुआ? उत्तर है, मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर जेल में डाल दिया गया।
का व्यक्ति का
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से क्या कहा?
अंत में गोपू ने प्रिंसिपल साहब से कहा कि, सर, मेरी आपसे प्रार्थना है कि उस कोने पर टूटी हुई बाउंड्री की मुरम्मत अवश्य करा दीजिएगा, अन्यथा फिर कोई बच्चा स्कूल से भागने की गलती कर बैठेगा। ठीक है बेटा, ये मौखिक प्रश्न थे। अब मैं आपको करवाऊँगा लिखित प्रश्न। देखें बेटा, मौखिक प्रश्न मैंने करवा दिए हैं, अब आप देखें लिखित प्रश्न। लिखित प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न देखिएगा बेटा, प्रश्न नंबर एक, गोपू के शोक के बारे में बताइए। गोपू के शोक के बारे में, शोक का अर्थ होता है रुचि। उत्तर देखिए, गोपू को पढ़ाई के अलावा टीवी पर कार्टून देखना और हरे भरे बाग बगीचे तथा नदी की सैर करना बहुत भाता था। गोपू को पढ़ाई के अलावा टीवी पर कार्टून देखना और हरे भरे बाग बगीचे तथा नदी की सैर करना बहुत भाता था। अब अगला प्रश्न है बेटा, बाउंड्री के बाहर कैसा दृश्य था? दृश्य का अर्थ होता है नजारा। बाउंड्री के बाहर कैसा दृश्य था? इसका उत्तर देखिए, बाउंड्री के बाहर का दृश्य बड़ा ही मनोरम था। हरे भरे बाग बगीचे के साथ हरे भरे धान के खेत उसे बरबस ही लुभा रहे थे। हरी घास, नीले पीले फूल और उस पर मंडराती हुई तितलियों का नजारा स्वर्ग जैसा लग रहा था। बाउंड्री के बाहर का दृश्य बड़ा ही मनोरम था। हरे भरे बाग बगीचे के साथ हरे भरे धान के खेत बरबस ही लुभा रहे थे। हरी घास, नीले पीले फूल और उस पर मंडराती हुई तितलियों का नजारा स्वर्ग जैसा लग रहा था।
प्रश्न नंबर तीन देखो बेटा, बच्चा चोर गिरोह द्वारा बच्चों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता था? बच्चा चोर गिरोह द्वारा बच्चों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता था? उत्तर देखिए, बच्चा चोर गिरोह है बच्चों को पकड़कर बेच देते थे और उनके हाथ पैर काटकर या फिर आँखें निकालकर भीख मंगवाते थे। ढाबे व फैक्ट्री आदि में भी काम करवाते थे। बच्चा चोर गिरह बच्चों को पकड़कर बेच देते थे, उनके हाथ पैर काटकर या फिर आँखें निकालकर भीख मंगवाते थे। ढाबे व फैक्ट्री आदि में भी काम करवाते थे। ये हमारे तीन प्रश्न मैंने करवाए, एक बार फिर से देखिए तीनों प्रश्न। पहला प्रश्न था, गोपू के शौक के बारे में बताइए। गोपू को पढ़ाई के अलावा टीवी पर कार्टून देखना और हरे भरे बाग बगीचे तथा नदी की सैर करना बहुत भाता था। प्रश्न नंबर दो है, बाउंड्री के बाहर कैसा दृश्य था? बाउंड्री के बाहर का दृश्य बड़ा ही मनोरम था। हरे भरे बाग बगीचे के साथ हरे भरे धान के खेत उसे बरबस ही लुभा रहे थे। हरी घास, नीले पीले फूल और उस पर मंडराती हुई तितलियों का नज़ारा स्वर्ग जैसा लग रहा था। प्रश्न नंबर तीन है, बच्चा चोर गिरोह द्वारा बच्चों के साथ कैसा व्यवहार किया जाता था? व्यवहार का अर्थ होता है बर्ताव। उत्तर, बच्चा चोर गिरह, गिरोह बच्चों को पकड़कर बेच देते थे और उनके हाथ पैर काटकर या फिर आँखें निकालकर भीख मंगवाते थे। ढाबे व फैक्ट्री आदि में भी काम करवाते थे। तीन प्रश्न हो गए। अब चौथा प्रश्न करवाऊँगा, देखिए ध्यान से।
देखो बेटा, चौथा प्रश्न देखिएगा, प्रश्न नंबर चार, मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर सभी कहाँ पहुँचे और क्या किया? मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर सभी कहाँ पहुँचे और क्या किया? उत्तर देखिए, मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर वह हथकड़ी लगाकर पहाड़ी के पीछे पहुँचे और उसे इंस्पेक्टर के हवाले कर दिया और इंस्पेक्टर ने उसे जेल में डाल दिया। मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर वह हथकड़ी लगाकर पहाड़ी के पीछे पहुँचे और उसे इंस्पेक्टर के हवाले कर दिया और इंस्पेक्टर ने उसे जेल में डाल दिया। अगला प्रश्न है पाँच, गोपू को कौन सी कहानियाँ याद आई? गोपू को कौन सी कहानियाँ याद आई? उत्तर देखिए बेटा, गोपू को पंचतंत्र की कहानियाँ याद आई। गोपू को पंचतंत्र की कहानियाँ याद आई। फिर से देखें एक बार चौथा प्रश्न, मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर सभी कहाँ पहुँचे और क्या किया? मूछ वाले व्यक्ति को पकड़कर वह हथकड़ी लगाकर पहाड़ी के पीछे पहुँचे और उसे इंस्पेक्टर के हवाले कर दिया और इंस्पेक्टर ने उसे जेल में डाल दिया। अगला प्रश्न है, गोपू को कौन सी कहानियाँ याद आई? गोपू को पंचतंत्र की कहानियाँ याद आई। गोपू को पंचतंत्र की कहानियाँ याद आई। ठीक है बेटा, ये था आज का गृह कार्य, आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है। इनको आप बड़े अच्छे तरीके से फिर नोटबुक में साफ एवं सुंदर लिखाई में लिखेंगे और याद कर, करेंगे। शाबाश। गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग।